नमस्कार, मैं रचना शर्मा Chardikla Time TV देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत करती हूं। आप देख रहे हैं हरियाणा के विशेष समाचार। प्रदेश में बागवानी को बढ़ाने के लिए मनोहर सरकार निरंतर प्रयासरत है। सही मायने में हरियाणा सरकार किसानों के हित के लिए काम कर रही है। हरियाणा देश का पहला राज्य है जिसने बागवानी फसलों को प्राकृतिक आपदा से होने वाले नुकसान की स्थिति में किसानों के हित के लिए मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना चलाई है। इसके अलावा poly house, hitech green house, walk in tunnel और anti insect net house, poly net house, cable purlin net house पर सामान्य वर्ग के किसानों को 50% और अनुसूचित वर्ग के किसानों को 85% सब्सिडी दी जाती है। इसके अलावा मशरूम की नई प्रजातियों जैसे मिल्की मशरूम, ऑयस्टर मशरूम और शिटाके की खेती को बढ़ावा देने के लिए एक नई योजना शुरू की गई है। इसमें किसानों को 50% अनुदान दिया जाता है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि गुणवत्तापूर्ण सब्जी पौध के उपयोग को प्रोत्साहित करने के लिए सरकार उच्च तकनीक वाले ग्रीन हाउस में मिट्टी रहित तैयार की हुई शिमला मिर्च, ककड़ी, टमाटर, खरबूजा और बैंगन की पौध पर 50% सहायता दे रही है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में मधुमक्खी पालन को बढ़ावा देने के लिए इजराइल के सहयोग से रामनगर कुरुक्षेत्र में एकीकृत मधुमक्खी विकास केंद्र स्थापित किया गया है। यह देश का पहला केंद्र है। इस दौरान मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि जल संरक्षण अभियान में किसान भी योगदान देंगे तो निश्चित तौर पर पानी की बचत होगी। सीएम ने बागवानी फसलों की सिंचाई के लिए किसानों को सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली को ही अपनाने की अपील की। राज्य सरकार कम पानी से अधिकतम सिंचाई के लिए भूमिगत पाइपलाइन स्कीम भी चला रही है और इस योजना के तहत किसानों को 10,000 रुपए प्रति एकड़, अधिकतम 60,000 रुपए प्रति किसान अनुदान राशि दी जा रही है। इस योजना के तहत अब तक 52,193 किसानों को 233 करोड़ रुपए की राशि अनुदान के रूप में दी गई, जबकि जल शक्ति अभियान के तहत बागवानी फसलों की सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली से सिंचाई के लिए व्यक्तिगत जल संग्रहण तालाबों के निर्माण पर अनुदान सीमा 75,000 से बढ़ाकर 7 लाख रुपए तक कर दी गई है।
गुणवत्तापूर्वक सब्जी पौध, क्योंकि पौध भी अपने आप में बहुत बड़ी आवश्यकता होती है किसान की, तो उसको ऐसी जो सब्जी की पौध अच्छी अगर मिलती है तो उसको अपने किसान अच्छी प्रोडक्शन के लिए उपयोग कर सकते हैं। उच्च तकनीक वाले जो ग्रीन हाउस हैं उसके अंदर ये पौध, मिट्टी रहित पौध, ये वहाँ उत्पादन कराया जाता है। मिट्टी रहित पौध को शिमला मिर्च, ककड़ी, टमाटर, खरबूजा और बैंगन, ये पौध बहुत सफलतापूर्वक बनाई गई है। जो हमारे किसानों के एक्सलेंस सेंटर्स हैं उसमें Gharaunda, hi tech green house Gurugram और रोहतक, गुरुग्राम और रोहतक दोनों जगह। ऐसे ही जो फ्रूट्स का हमारा एक्सलेंस सेंटर है मांगियाना सिरसा, और इंटीग्रेटेड बागवानी विकास केंद्र पलवल और सुंदरा, इसमें बुकिंग करके और हम पौध जो है वो सप्लाई करते हैं। अभी हमने 2022-23 यानी पिछले वर्ष में ये जितनी भी स्कीमें हैं इसके अंदर लगभग 25,000 लाभग्राही इनको 166 करोड़ रुपए की ये सब्सिडी दी है, जिसके अंदर poly house vertical farming, Bombay stacking vertical farming, fruit area, mushroom unit medium cost, mushroom unit low cost, cold storage, water tank, ऐसी जितनी योजनाएं हैं इन योजनाओं में 222-23 के अंदर हमने लगभग 166 करोड़ रुपए की सहायता ये किसानों को दी है। इजराइल और हरियाणा, इसको मैं जरूर उल्लेख करना चाहूंगा, क्योंकि हमारा जैसे हरियाणा की भूमि और जलवायु है, ऐसे ही इजराइल की भूमि और जलवायु ये भी लगभग समान है। तो समान एक प्रकार से सब पैरामीटर्स होने के नाते से हमको ऐसे देश के साथ जो इन चीज़ों में बहुत प्रगति कर चुका है उसके साथ ही हमें कोई अपने समझौते करके उनके तकनीक का उपयोग करना होगा। तो हमने इजराइल की सहायता से बहुत से ऐसे कार्यक्रम चलाए हैं जिसका हमको लाभ हो रहा है, चाहे वो फलों में, सब्जियों में, फूलों की खेती, मधुमक्खी पालन, ये सब इजराइल की टेक्नोलॉजी से हम आगे बढ़ा रहे हैं। हमारे 14 ऐसे उत्कृष्ट केंद्र अर्थात एक्सीलेंस सेंटर्स, ये सब एक प्रकार की नई टेक्नोलॉजी बढ़ावा देने के लिए प्रदेश में स्थापित किए गए हैं। अगले इस वर्ष में करंट ईयर में 223-24 में राज्य में 3 और नए एक्सीलेंस सेंटर्स ये भी स्थापित होने जा रहे हैं। इसमें पंचकुला में पोस्ट हार्वेस्टिंग मैनेजमेंट, प्याज के लिए पिनंगवा नूह और फूलों के लिए मुनीपुर झज्जर, यहाँ 3 स्थानों पर भी एक्सीलेंस सेंटर ये बनाए जा रहे हैं। अंजनथली में हमने विशेष इस बार विश्वविद्यालय की स्थापना करने का निर्णय लिया है, अर्थात करनाल जिला अंजनथली, जिसमें बागवानी विश्वविद्यालय होगा। तो उस बागवानी विश्वविद्यालय के बनने के बाद हमको सब्जियां और फल इसके लिए आगे बढ़ने के लिए बहुत अच्छा एक अवसर ये मिलने वाला है। इसी प्रकार जो केंद्र हमारा शहद यानी प्रोसेसिंग का है रामनगर में, वहां ग्रेडिंग, पैकिंग, ब्रांडिंग ये सुविधा सब उपलब्ध है। अर्थात हम शहद की गुणवत्ता की जांच के लिए जो प्रयोगशाला बनाई गई है उसका उपयोग कर सकते हैं। और इसके लिए मधुमक्खी पालक अपना शहद और शहद के उत्पादों को अच्छा अपनी इच्छा अनुसार देश विदेश में भेजने के लिए भी उनको एक अवसर मिलेगा। हम साथ साथ इस केंद्र पर शहद की मूल्य वृद्धि के लिए शहद से बने हुए उत्पाद जैसे शहद मिल्क, शहद आइसक्रीम, शहद बिस्कुट व शहद की टॉफियां, इसको बनाने के लिए भी प्रशिक्षण देने का एक केंद्र हमने बनाया है, ताकि वो प्रशिक्षण लेकर के और हमारे नौजवान स्टार्टअप्स के माध्यम से हम मार्केटिंग के लिए ऐसी सब चीजों को उपलब्ध करा सकें और वो अपना रोजगार प्राप्त कर सकें। मित्रों, मैं अनुरोध करता हूं कि मधुमक्खी पालन समूह इसका हम गठन करें और ये समूह विशेष तौर पर शहद और उनके उत्पादों को विदेश में ये निर्यात कर पाएंगे। हम अपने उत्पादन का कृषि उत्पादों का जितना एक्सपोर्ट अधिक करेंगे उतना हमारे प्रदेश की आर्थिक अच्छी होगी, देश को भी एक प्रकार से फॉरेन एक्सचेंज इस रूप में बहुत बड़ा लाभ होगा। हमारी वर्कफोर्स, हमारे जो युवा, उनके काम की कीमत ये और बढ़ेगी और उनको कभी कभी जैसे एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे तो विदेश में जाने के अवसर भी उनके खुलते हैं। तो हमारे युवकों को रोजगार कैसे मिले, कैसे वो यानी रोजगार पूर्वक आगे बढ़ें, इसके लिए बहुत सी हमारी सोच और योजनाएं चल रही हैं। ऐसे ही एक विषय होता है, चाहे वो फल की खेती हो, फूलों की खेती हो, सब्जी की खेती हो अथवा परंपरागत खेती हो, इसमें रिस्क बहुत बड़ा। कई बार तो हमारी खेती खुले आसमान के नीचे होती है, कभी सूखा पड़ता है, कभी अधिक बारिश होती है, कभी ओलावृष्टि होती है, कभी सर्दी ज़्यादा पड़ती है, तो इन चीज़ों से बहुत बड़ा एक प्रकार से नुकसान फल और सब्जियों का ज़्यादा होता है। तो ऐसे फल और सब्जियों के नुकसान की इसकी भरपाई करने के लिए विशेष योजना भावांतर भरपाई हमने चलाई है। तो इस भावांतर भरपाई योजना में भी ऐसे फल और सब्जी के जो हमारे किसान भाई हैं इनको हम सहायता दे रहे हैं। अभी तक 9,485 किसान, 9,500 किसान लगभग, जिनको 23 करोड़ रुपए हम दे चुके हैं। ऐसी 21 बागवानी फसलों को उनका जो एक संरक्षित मूल्य है उसके हिसाब से इनको योजना की एक प्रकार से घाटे की भरपाई ये की जाती है। जहां तक एफपीओज का विषय है, जैसा मैंने बताया कि जिन किसानों ने एफपीओज अभी नहीं बनाए हैं वो एफपीओज बना करके उस एफपीओ की गुणवत्ता का भी ध्यान रखें, क्योंकि जिन किसानों को हमने उसमें जोड़ा है उन किसानों को भी लाभ बराबर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये चिंता हमको जो आगे लगने वाले प्रगतिशील किसान हैं इनको करनी होगी। केवल नामचारे से किसानों को जोड़ा और उनको लाभ न दिया तो ये हमारी ओर से किया गया एक बहुत बड़ा दोष होगा। इसके प्रति भी एक प्रकार से मैं आगाह करना चाहता हूं, सजग रखने के लिए आपको इस बात को मैं कह रहा हूं। एक नई योजना मैंने हरियाणा में जो बनाई है कि बागवानी की बीमा योजना, मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना, ये भी हमने शुरू की है और शायद हरियाणा जो है देश का पहला राज्य है जिसने इस प्रकार की योजना चलाई है। इसमें वो सभी 21 फसलें जो भावांतर भरपाई योजना में हैं उन सबको इसमें जोड़ा है और इसमें राशि भी हमको जो नुकसान होता है उसकी राशि भी बहुत अच्छी मिलती है। यानी सामान्य थोड़ा सा प्रीमियम देने के बाद सब्जियों के लिए 40,000 रुपये प्रति एकड़ सब्जी और फलों के लिए, और मसालों के लिए 30,000 रुपये प्रति एकड़ ये बीमा कराया जाता है। तो हम नुकसान के रिस्क को कवर करने के लिए बागवानी बीमा योजना ये ज़रूर इसमें शामिल हों, ताकि किसी प्रकार की कोई मौसमी अथवा अन्य प्रकार के कोई नुकसान की स्थिति बनती है तो भरपाई इसकी हो सके। मित्रों, जल संरक्षण ये भी बड़ा बहुत महत्वपूर्ण विषय है, क्योंकि चाहे परंपरागत खेती हो, फल हो अथवा सब्जी हो, सिंचाई के लिए जल की मात्रा खूब प्रयोग होती है। लेकिन हरियाणा चूंकि इस प्रकार का एक प्रदेश है जिसमें पानी के स्रोत अपने बहुत कम हैं, तो हमने जल प्रबंधन के नाते से विशेष प्रकार की जो अपनी टीमें बनाई हैं, जल को संरक्षित करना, जल का उपयोग कम से कम करना और ट्रीटेड वाटर जो है, जिस पानी का हम संशोधन करते हैं, उसका पुनरुपयोग करना, रीयूज करना, इन सब बातों को ध्यान रखेंगे तो प्रदेश के हर किसान को जितनी उसकी आवश्यकता सिंचाई के पानी के लिए है उसको हम दे पाएंगे। इन सब कामों के माध्यम से मैं ये निश्चित रूप से कह सकता हूं कि प्रदेश का कोई क्षेत्र ऐसा नहीं है जहां न्यूनतम आवश्यकता पानी की उनकी पूरी न होती हो।
तो ये थे हरियाणा के विशेष समाचार और नए समाचारों के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Chardikla Time TV.